नमस्कार, आप देख रहे हैं चौपाल समाचार। चौपाल समाचार की हर खबर समाज पर करती है असर, और आज मैं जिस खबर को लेकर आया हूं यह खबर भी समाज से जुड़ी है और संबंधित है राष्ट्रीय जनता दल के द्वारा आयोजित किए जा रहे अंबेडकर परिचर्चा से। आज मुजफ्फरपुर में भी अंबेडकर परिचर्चा का आयोजन किया गया, जिसमें मुख्य वक्ता के रूप में महुआ के विधायक डॉक्टर मुकेश रोशन उपस्थित हुए, जिन्होंने उपस्थित लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि हम सभी को बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के जीवन से सीखना है, समझना है और वर्तमान परिस्थिति में जो हमारे देश की स्थिति है उसको बेहतर करने के लिए हमें उनके द्वारा बताए रास्ते पर चलना भी है। उन्होंने कहा कि सबसे पहले आवश्यक है हम लोगों को जो संविधान है, भारतीय संविधान है और उसमें जो हम लोगों को कर्तव्य और अधिकार बताए गए हैं उसे समझ लेना पड़ेगा, तभी जाकर आप बेहतर एक समाज का निर्माण कर सकेंगे, तभी जाकर हम सरकार की जो बातें हैं, व्यवस्था है, उसको बेहतर कर सकेंगे। और साथ ही साथ ऐसे लोग जो हम सभी को परेशान कर रहे हैं, हम सभी को दबा रहे हैं, तरह-तरह के जो जातिवाद और इन संगठन संबंधित समस्याओं को लेकर हम पर थोप रहे हैं, उनसे भी हम तभी निपट सकेंगे जब हम बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के जीवन को अध्ययन करें, उन्हें समझें और उनके रास्ते बताए रास्ते पर आगे बढ़ें। उन्होंने एक बड़ी बेहतर बात करी जो मैं आप दर्शकों को बता देना चाहता हूं। उन्होंने कहा कि ज्ञान बहुत ही आवश्यक है और ज्ञान किताबों में मिलता है, तो इसीलिए अगर हम कभी किसी के शादी में या किसी कार्यक्रम में उपस्थित हों जहां हमें गिफ्ट और उपहार देने की जरूरत हो, वहां पुस्तकों को देना चाहिए। इन सभी बातों को लेकर मैं तमाम दर्शकों से कहना चाहूँगा कि आपको ये कैसा लग रहा है जरूर बताइएगा, और मैं उनके चंद जो बातें हैं वो भी आप तक पहुंचा देना चाहता हूं। उन्होंने क्या कुछ चौपाल
देखिए, राष्ट्रीय जनता दल के द्वारा सभी प्रखंडों में अभी अंबेडकर परिचर्चा का कार्यक्रम चल रहा है। उसी क्रम में आज हम लोग मुजफ्फरपुर महानगर में आए हैं। आज बहुत अच्छा कार्यक्रम यहाँ हुआ। अंबेडकर जी के विचारों को हम लोग अपने कार्यकर्ताओं के बीच रख रहे हैं और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी के निर्देश पर पूरे गांव-गांव तक यह कार्यक्रम को ले जा करके अंबेडकर जी के विचारों से अपने कार्यकर्ताओं को ओतप्रोत कराना।
तमाम दर्शकों से मेरी अपील है कि इस वीडियो को देखिए, समझिए और आगे भी आप क्या चाह रहे हैं, कुछ अगर आपका भी विचार है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। हम सब मिलकर एक बेहतर समाज बना रहे हैं और बेहतर समाज बनाने में हर किसी का सहयोग प्रार्थनीय होता है, इसलिए आप भी अपने स्तर से अवश्य सहयोग करें। आज के लिए बस इतना ही। मैं हूं अभिषेक चौपाल समाचार के लिए धन्यवाद।